वो कौन से जानवर हैं जो जन्नत में जाएंगे?
छोटे बच्चे फौत हो जाएं तो क्या वो जन्नत में जाएंगे?
क्या जन्नत में औलाद भी होगी?
दोस्तों, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि Quran और Bible की बातें लगभग सेम है, यानी Quran में जो शिक्षाएं बताई गई है वो Bible की शिक्षाओं से काफ़ी हद तक मेल खाती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। अभी मैं आपके सामने एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं जिसमें कुछ मुस्लिम लड़कियां Quran के ऊपर वार्तालाप कर रही हैं। उनकी बातों से आप ये समझ पाएंगे कि Quran की बातें किस प्रकार Bible से बिल्कुल अलग है।
वो कौन से जानवर हैं जो जन्नत में जाएंगे? चंद जानवरों के नाम बताइए।
नंबर एक असहाब कहफ़ का कुत्ता, नंबर दो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का मेंढा, नंबर तीन हज़रत सालेह की ऊँटनी, नंबर चार हज़रत उज़ैर का गधा, नंबर पाँच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुराक।
तो जैसा कि आपने यहाँ पर सुना कि Quran के अनुसार कुछ जानवर जन्नत यानी स्वर्ग भी जाएंगे, लेकिन Bible ऐसा बिल्कुल नहीं सिखाता। Bible कहता है कि केवल मनुष्य ही स्वर्ग जाएंगे जो यीशु मसीह को अपना एकमात्र उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार करके अपने गुनाहों के लिए उसके सामने कबूल किए होंगे। Bible के अनुसार स्वर्ग में परमेश्वर के सामने केवल मनुष्य का ही न्याय होगा, किसी जानवर का नहीं, क्योंकि सिर्फ मनुष्य में ही आत्मा होती है, किसी जानवर में नहीं। जानवरों में जीवन तो होता है परंतु उनमें आत्मा यानी सोल नहीं होती। परमेश्वर ने जानवरों को अपने शब्द मात्र से ही सृष्टि की, लेकिन उन्होंने मनुष्य को भूमि की मिट्टी से अपने हाथों से रचा और उसके नथनों में जीवन का श्वास फूंक दिया और इस प्रकार से आदम एक जीवित प्राणी बन गया, जैसा कि हम उत्पत्ति दो सात में पढ़ते हैं।
छोटे बच्चे फौत हो जाएं तो क्या वो जन्नत में जाएंगे?
नाबालिग बच्चे जन्नत में जाएंगे।
तो यहाँ पर आपने सुना कि Quran कहता है कि नाबालिग बच्चों की अगर मौत हो जाती है तो वो जन्नत में जाते हैं, लेकिन Bible के अनुसार जिन बच्चों में पाप का बोध नहीं होता, यानी जिन बच्चों में सही और गलत की समझ नहीं होती, और जो बच्चे मानसिक रोगी होते हैं, वैसे बच्चों की अगर मौत होती है तो वो स्वर्ग में जाते हैं। यहाँ पर Bible और Quran की शिक्षाओं में ये अंतर है कि जैसा कि हम सब जानते हैं, भारत में 18 साल से कम उम्र के बच्चों को नाबालिग की श्रेणी में गिना जाता है, और मुझे जहाँ तक पता है कि एक 14-15 साल के बच्चे के अंदर सही और गलत की समझ आ जाती है।
क्या जन्नत में औलाद भी होगी?
जी हाँ, लेकिन कोई दर्द, तकलीफ़, ऑपरेशन कुछ इस तरह के मामलात नहीं होंगे। सब मामलात पुरसुकून होंगे।
तो जैसा कि यहाँ पर आपने इनकी बातों से सुना कि Quran के अनुसार स्वर्ग में लोगों के बच्चे भी होंगे, लेकिन Bible ऐसा बिल्कुल नहीं सिखाता। Bible सिखाती है स्वर्ग में ना तो किसी की शादी होगी और ना ही उनके बच्चे होंगे। जैसा कि मत्ती बाईस तीस में लिखा है, क्योंकि जी उठने पर ब्याह शादी न होगी, परंतु वे स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों की नाई होंगे। यानी पुनरुत्थान के बाद का हमारा शरीर स्वर्गदूतों जैसा होगा। संसार की हमारी ये शारीरिक देह स्वर्गीय देह में परिवर्तित हो जाएगी, परंतु उनमें प्रजनन करने की क्षमता न होगी। संसार में जिस तरह मनुष्य शारीरिक सुख और भोग विलास में लगा रहता है, परमेश्वर के राज्य में वैसा नहीं होगा, बल्कि वहां पर हम अनंत काल तक स्वर्गदूतों की नाई उनके साथ मिलकर परमेश्वर की स्तुति करेंगे।
प्रकाशित वाक्य 19:5 में लिखा है, और सिंहासन में से एक शब्द निकला कि हे हमारे परमेश्वर से सब डरने वाले दासों, क्या छोटे क्या बड़े, तुम सब उसकी स्तुति करो। आमीन।